नमस्ते बच्चों, BK PRAVIN DESALE channel में आपका स्वागत है। बच्चों, आज हम पुस्तकालय के लाभ इस निबंध का अध्ययन करेंगे। ज्ञान का क्षेत्र असीम है। युगों से मानव अपने ज्ञान तथा अनुभव को समय-समय पर लिपिबद्ध कर सुरक्षित करता रहा है। आज विश्व में विभिन्न भाषाओं में विभिन्न विषयों की पुस्तकों का अथाह भंडार है। ज्ञान राशि के इस भंडार को ही पुस्तकालय कहा जाता है। पुस्तकालय विभिन्न प्रकार के होते हैं। व्यक्तिगत तौर पर अपने घर में पुस्तकें एकत्र करके निजी पुस्तकालय बनाए जाते हैं। दूसरी ओर विद्यालय, महाविद्यालय, कार्यालय आदि के स्तर पर सार्वजनिक पुस्तकालय होते हैं। मनुष्य के मानसिक व बौद्धिक विकास में पुस्तकालय का विशिष्ट योगदान है। सीमित साधनों के कारण प्रत्येक व्यक्ति विभिन्न विषयों की पुस्तकें, समाचार पत्र आदि नहीं खरीद पाता। पुस्तकालय में एक ही समय में व्यक्ति देश विदेश की कला, संस्कृति तथा इतिहास से परिचित होता है। पुस्तकालय से धर्म, इतिहास, विज्ञान, भूगोल, अर्थशास्त्र आदि की पुस्तकें तथा लेखकों के चिंतन तथा जीवन दर्शन का ज्ञान प्राप्त होता है। पुस्तकालय ज्ञान देने का उत्तम साधन तो है ही, स्वस्थ मनोरंजन का भी साधन है। पुस्तकालय जाकर पढ़ने से समस्त तनाव से मुक्ति मिलती है। यह समय का सदुपयोग करने का उत्कृष्ट साधन है। पुस्तकालय की पुस्तकें सबकी संपत्ति होती है, अतः पुस्तकालय को स्वच्छ रखना, पुस्तकों को सही स्थान पर रखना प्रत्येक पाठक का कर्तव्य है।